असस्लाम अलेकूम आज हम आपके साथ शैर करेंगे 25 लोगों के लिए चिकन दम बिर्यानी की रेसिपी और ये बनाना सिखेंगे हम बावर्ची से तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे तो चलिए सबसे पहले अब हम बिरियानी बनाने के लिए प्यास को काट कर रख लेंगे प्यास लेंगे हम बारी कटी हुई एक किलो और आदर किलो प्यास लेंगे चॉप की हुई तो बारी कटी हुई प्यास जो एक किलो है उसको पहले हम तल कर निकाल लेंगे और यह जो चौप की हुई प्यास है इसको कच्छी ही हम अखनी में आट करने के लिए इस तरह से चौप करके रख लेंगे यानि कि हम लेंगे 1.5 किलो प्यास उसमें से 1 किलो काट कर रख लेंगे और 1.5 किलो चौप करके रख लेंगे तो चलिए सबसे पहले, अब हम 1 kg प्यास को frye कर लेंगे 오늘 इसके लिए वगूणे में cooking oil आड़ कर लेंगे तो ये है 5,5 kg कुकिंग आड़ अब हम इसमें add करेंगे बारी कटी हुई 1 kg प्यास तो प्यास को काड़ लेनी के बाद में हम इस तरह से इसके लच्छे जल्दी से चेंज हो जाता है और यह फ्राइब करेंगे हम मीडियम हीट पे तो यह देखिए प्यास का जो कलर है अब बादामी कलर में आ गया प्यास अच्छे से क्रिस्पी फ्राई हो गई अब हम इसको तेल में से इस तरह से अच्छे से चान कर निकाल लेंगे तो प्यास को फ्राई करने के बाद में हम इसको कोई भी खुले बर्तन में अच्छे से फैला कर दाल देंगे इस तरह से अब ये तली हुई प्यास को हम दो हिसों में कर लेंगे एक हिसे को इस तरह से हाथ से क्रश कर लेंगे और एक हिसे को साबित ऐसे ही रख देंगे यानि कि बिना क्रश की हुई प्यास को हम चावलों के ओपर दम पे दालेंगे और यह जो क्रश की हुई प्याज है इसको हम अफनी में आट करेंगे नीम्बू लेंगे हम चार मीडियम साइज के तो नीम्बू का रस आप लोग अपनी मर्जी की हिसाब से जिस तरह से निकलना चाह रहें निकल सकते तो यह देखिए बवर्ची का जो तरीखा है नीम्बू काटकर इसमें आधी गलास पानी आट करके इसको अच्छा से मिक्स कर लेंगे इस तरह से जैसे के मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ तो चलिए अब हम चिकन को मैरिनेट कर लेंगे चिकन लेंगे हम 4 किलो अब हम इसमें अध्रकलेशन का पेस्ट आट करेंगे 1250 ग्राम तो विर्यानी को हम जिस बरतन में दम देंगे उसी में ही चिकन को मैरिनेट करके रख लेना रहता तो पहले से ही इसको हमने बड़ी इसी हांडी यानि के लगभग 8-10 किलो चामल पकने वाली जो हांडी रहती उसमें ये एड़ करके रख लेंगे यानि के हम खुले सा इसका बगोना या हांडी लेना तो विर्यानी अच्छे से दम होती तो लाल मिर्च पॉडर लेंगे 50 ग्राम और हरी मिर्ची का पीसा हुआ पेस्ट है वो भी 50 ग्राम दोनों भी मिर्चियां 50-50 ग्राम लेंगे हरी मिर्च और लाल मिर्च पच्चास ग्राम हरी मिर्च लेंगे और इसका पेस बना लेके चिकन में आट कर लेंगे और पच्चास ग्राम लाल मिर्च पॉडर तो मिर्च आप अपने टेस्ट के सब से आट कर ले सकते हल्दी पॉडर लेंगे एक टेबल स्पून और दो टेबल स्पून नमक नमक आप ल अब हम इसमें थोड़ा सावीत गरह मसाला आट कर लेंगे, एक टेबल स्पून शाजीरा, पांसे छे लाउंग और पांसे छे दालचीनी के तुकड़े, और यह है जाफरान, तो जाफरान लेंगे हम एक ग्राम, आदा किलो चॉप्ट की हुई प्याज आट करेंगे, बारी कटावा कोटमीर मोठी बर आट कर लेंगे, बारी कटा हुआ पुदीना मोठी बर लेंगे, अब हम इसमें पीची हुई इलाइची का पॉडर एट करेंगे, चाटी स्पून, तो इलाइची का पॉडर जब भी हम बनाएंगे, बिरियानी के लिए खास दोर पे, तो इसको हम छिलकों के साथ में ही पीसेंगे, तो ये भी छिलकों के साथ में ही पीसी हुई है, इलाइची, तो इलाइची पॉडर एट करने के बाद में अच्छे से मिक्स कर लेना है, लगबख इसको मिक्स करेंगे हम दस मिनिट के लिए इस तरह से हातन से अच्छे से मिक्स कर लेना है, और इसके बाद में इसको रख देंगे हम कुछ देर के लिए यानि के बीस मिनिट के लिए सिर्फ बीस मिनिट के लिए रखना है, और इसके बाद में 20 मिनिट हो जाने के बाद में दही आड़ करेंगे दही लेंगे हम एक किलो अब हम इसमें नीबू का जो निकाला वारस है वो आड़ करेंगे इस तरह से चान कर इसमें आड़ करेंगे प्यास का तलावा तेल आड़ करेंगे तो यह तेल है लगभग 300 ग्राम तो तेल की कॉंटिटी जो है आप लोग अपनी मर्जी की हिसाब से कमिया ज्यादा कर ले सकते अब हम इसमें क्रश की हुए प्याज आट करेंगे जो प्याज को पहले हमने तल के निकाल के रखिया था अब उसमें की आधी क्रश की हुए प्याज इसमें आट कर लेंगे अच्छे से मिला लेंगे अब एक लास पानी आट करेंगे इसमें तो पानी जरूर आट किजिए पानी आट करने की वजह यह है अखनी जो है बिल्कुल ड्राई ने होती थोड़ी सी लूज रहती अच्छी यानि के बिरियानी का जो गोष्ट रहता वह भी अच्छे से गलता बिल्कुल अच्छे से नरम हो जाता तो पानी आट करने के बाद में इसको अच्छे से मिला लेना है और इसके बाद में हम यह ड़कन से कवर करके रख देंगे लगभक आदे घंटे के लिए और जब तक यह चिकन मारिनेट होगा हम बिरियानी के लिए चावल बना लेंगे तो चलिए हम चावल बनाने के तयारी कर लेंगे तो जब भी बिरियानी बनाना हो तो चावलों को लगभक एक घंटे के लिए हम यानि के ज्यादा कॉंटिटी में अगर चावल रह तो इसको संपाहँ में लेंगे हम इलाइची पॉडडर दोटी इस्पून नमक लेंगे 6 टेबिल इस्पून और शाजीरा दोटी इस्फून 5000 पान से चे तक्रे सिंग ऑर ठाल पकाने के लिए इसने के लिए लेगे समय हम 10 ृगई में 25 च्राल पानी आट करेंगे अब फ्लेम अन करके हाई हीट पर पकाएंगे और जब यह पानी गरम हो जाएगा हम इसमें दालचीने लॉंग और शाजीरा इलाइची पॉडर नमक यह सब चीज़ें आट कर लेने के बाद में चॉप के हवा कोथमीर पुदीना दोनों भी मुठी भर मु करेंगे जब पानी में अच्छे से उबाल आना शुरू हाजाएगा हम इसमें भीगे हुए चावल एट कर लेंगे चावल एट कर लेने के बाद में यह पकाएंगे हम हाई हीट पे सिर्फ थोड़ी देर के लिए ही पकाना है ज्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि यह कच्छे गूश की दम की बियानी है तो इसके लिए हम चावल कच्छे ही निधाल लेंगे तो इसी वज़े से हम इसको ज्य जादा नहीं पकाएंगे यानि के चावल एड़ करने के बाद में इसमें जब उबाला ना शुरूर हो जाएगा सिर्फ दो मिनट के लिए पकाना है और इसके बाद में चावलों को हम निकालते जाएंगे और हंडी में एड़ करते जाएंगे तो चावलों को हम ज्यादा ने पकाएंगे चावलों को कच्चे ही निधा लेना है यानि के ज्यादा बोइलने करेंगे सिर्फ दो मिनट के लिए ही बोइल करना है और flame on रखे ही हम इस तरह से यानि कि चावल पकते ही रहते चावलों को इस तरह से चनी से हम निकाल कर चिकन के उपर दालते जाएंगे तो चावलों को अच्छे से चान लेने के बाद में अब हम इसमें से थोड़ा सा अधन का पानी लेंगे 500 ml यह जो अधन का पानी है हम इसको दालेंगे चावलों के उपर से तो चावल जो है कच्छे है इसकी वज़े से हम थोड़ा सा अधन का पानी दालेंगे तो चावल अच्छे से दम हो जाते तो ये जो अधन का पानी है इसमें हम थोड़ा सा घी भी आड़ करेंगे लगभग 100 ग्राम घी आड़ करके इसको अच्छे से मिला लेना है और इस तरह से हम फैला कर चामलंग के उपर से दाल देंगे और लेंगे हम आधी ग्लास पानी पानी में थोड़ा सा येलो फोट कलर अड़ करेंगे लेमन येलो फोट कलर लेंगे अच्छे से मिला लेंगे और इसके बाद में हम ये जो येलो फोट कलर का पानी है इसको इस तरह से हम चामलंग के उपर से छिड़क देंगे अच्छे से पहला कर छटकेंगे इस तरह से और ये है तली हुई प्यास तो वीडियो की स्टार्टिक में ही हमने प्यास को फ्राई करके निकाल लिया था आदी प्यास क्रश करके इसमें आड़ करें थे अपनी में और आदी प्यास चावलों के उपर से डालने के लिए हमने बचा के रख लिया था तो ये वही प्यास है इस तरह से हम प्यास को भी डाल देंगे और इसके बाद में अब हम ढखन से कवर करके फ्लेम आउन करेंगे और इसको पकाएंगे हम हाई हीट पे 20 मिनट के लिए तो इस तरह से हम इसको फैलती हुई आज के साथ में बनाएंगे तो 20 मिनट तक इसको अच्छे से हाई हीट पे पका लेने के बाद में हम तवे को गरम कर देंगे हाई हीट पे जब तवे में से अच्छा धुआ निकलना शुरू हो जाएगा चावलों की जो हांडी यानि के बिरियानी की जो हांडी है हम उसको तवे के उपर रख देंगे तो तवे को पहले अच्छे से गरम कर लेना है तवा लेंगे हम हेवी बॉटम वाला तो बिरियानी अच्छे से दम होती, दाख भी ने लगती तवा अच्छे से गरम हो जाने के बाद में हम बिरियानी की हांडी तवे के उपर रख देंगे अब ये दम होने के लिए रखेंगे हम मीडियम टू लो हीट पे 20 मिनट के लिए रखना है सिर्फ और 20 मिनट हो जाने के बाद में हम पौरी फ्लेम आफ कर देंगे तो इसको अगर गरम तवे के ओपर भी हम छोड़ देंगे ऐसे ही 20 मिनट के बाद में तो थोड़ा बहुत भी अगर बागी रह गया पानी वानी जो भी हो इसके अंद का दम होने के लिए वह अच्छे से दम हो जाएगा तो यह देखिए 20 मिनट के बाद में अब हमने फ्लेम आफ कर लिया है यह बिर्यानी बहुत अच्छे से दम हो गई तो गरम तवे के ओपर ही अगर हम छोड़ के भी रख देंगे तो बिर्यानी ज्यादा देर तक गरम भी फ्लेम आफ कर देने के बाद में इसको तवे के ओपर ही हुम ञౌड़ देंगे ऐसे ही तो बिर्यानी गरम रहती और अगर दम होना रहता थोड़ा बी अच्छे से दम हो जाएगा फ्लेम आफ के बाद में चार्वलों के अपर से हम गी दालेंगे इस तारह से लग भक स्व यानी बनाना हो इस रेसिपी को आप लोग जरूर ट्राय करके देखिए और रेसिपी देखने के बाद में यह अच्छी लगती है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए चैनल को शेयर और सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए थैंक्स पर वाचेंग अलाह अपीस